Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं कोमल और आप देख रहे हैं मेरा चैनल komal ki recipe। तो आज हम बनाएंगे matar pulao, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी हैं और इनको बनाना बहुत आसान है। आप इन्हें झटपट बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें ले लेने हैं मटर। जितने हम चावल लेंगे उतने ही मैं मटर ले रही हूँ। दो आलू हैं जिनको मैंने काट लिया है, हरी मिर्च और प्याज है जिसको भी मैंने बारीक बारीक काट लिया है, क्योंकि हम इसके अंदर लाल मिर्च नहीं डालेंगे इस वजह से। तो जितने चावल हैं उतने ही मैंने मटर लिए हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया है जीरा, तेज़पत्ता और नमक। बस इन्हीं चीज़ों की हमें ज़रूरत है इसके अंदर। और पानी डालेंगे और तड़का लगाने के लिए तेल। तो मैंने यहाँ पे कुकर ले लिया है, उसके अंदर मैंने अपने अकॉर्डिंग जो है ऑयल डाल दिया है। और जैसे ही ऑयल हल्का सा गर्म होगा तो मैं उसके अंदर डाल दूँगी तेज़ पत्ता और जीरा। बहुत ज़्यादा तेज़ गरम नहीं करना है तेल को, नहीं तो तेज़ पत्ता जो है जल जाता है और उसका टेस्ट जो है थोड़ा सा अजीब सा हो जाता है, जो मुझे पर्सनली बिल्कुल पसंद नहीं है। जैसे ही जीरा हल्का सा ब्राउन होगा मैं उसके अंदर ऐड कर दूंगी हरी मिर्च और प्याज। जितनी भी मिर्च आपको चाहिए, जितना स्पाइसी चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप हरी मिर्च डालिएगा, क्योंकि हम इसके अंदर लाल मिर्च का यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि लाल मिर्च थोड़ा सा कलर छोड़ देती है, जिससे कि इन matar pulao की ना ख़त्म हो जाएगी कि matar pulao रहेंगे ही नहीं, फिर ये नमकीन चावल बन जाएंगे। तो प्याज जो है हल्की सी ब्राउन हो गई है। अब मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी आलू और मटर और उसके साथ ही नमक, क्योंकि इसके अंदर सिर्फ मसालों में नमक ही जाएगा। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लीजिए और इनको हल्का सा हम एक से दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे आलू को और मटर को। उसके बाद मैं अब इसके अंदर ऐड कर दूंगी चावल। चावल को मैंने अच्छे से धो लिया है, साफ़ कर लिया है। आधी कटोरी मैंने यहाँ पे चावल लिए हैं, तो इसको हम इसके अंदर डाल देंगे और चावल को भी दो तीन मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लेना है, जब तक कि इनके अंदर का पानी ना सूख जाए, क्योंकि चावल को पानी से धोया था तो हल्का सा पानी रह ही जाता है। तो हल बिल्कुल इनका पानी हमें यहाँ पे सुखा लेना है। तो यहाँ पे पानी सूख चुका है, दो से तीन मिनट हो चुकी हैं। इसको हल्का सा हम हिलाएंगे, उसके बाद इसके अंदर हम अपने अकॉर्डिंग पानी डाल देंगे। मैं अपने कुकर में डालती हूँ, जितने मेरे चावल होते हैं उनसे दुगना पानी जब नमकीन चावल बनाते हैं तब, क्योंकि इसके अंदर आलू वगैरह भी होते हैं, उन्हें भी पानी चाहिए होता है। सफ़ेद चावल में आप डेढ़ गुना ज़्यादा पानी डालिए। तो पानी मैंने अपने हिसाब से इसके अंदर डाल दिया है। इसको मैं एक सीटी लगवाऊंगी। आप अपने कुकर के हिसाब से सीटी लगवा सकते हैं कि एक सीटी में बनते हैं या दो सीटी में बनते हैं। तो यहाँ पे अच्छे से इन्हें मिक्स कर देंगे और एक उबाल आ जाए पानी में, उसके बाद जो है ढक्कन लगा के बंद कर देंगे इसको और इसके अंदर आने देंगे एक सीटी। तो हमारे जो चावल हैं बनकर रेडी हो चुके हैं। इनको हल्का सा मिक्स कर लेते हैं। अगर आपके पास हरा धनिया है तो आप इसके अंदर हरा धनिया ज़रूर डालिएगा, इससे इनका टेस्ट जो है बहुत अच्छा आ जाएगा। हरा धनिया मेरे पास अवेलेबल नहीं था इस टाइम पे, तो मैंने नहीं डाला। और अब इसे हम करेंगे गर्मा गर्म सर्व। आप इसे रायते के साथ, दही के साथ, जिसके साथ आप इसको खाना चाहते हैं उसके साथ आप इसे खा सकते हैं। और धनिया मुझे मिल गया था फ्रिज में, तो वो मैंने इसके अंदर अब डाल दिया है। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है रायता और साथ में गाजर का अचार और मूली।
तो आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल हो तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखा है तो आपका तहे दिल से शुक्रिया।